बिधायक नरेंदर ठाकु ने हमिरपूर के वज़त बबन में हिमाशिल ग्रीनी सुबदा योजना के तहत 300 से अधिक महलाओं को मुखत गैस कनेक्शन अवंटेद के इसका लाब ऐसे परिवारों को मिलेगा जो परदान मंत्री उजबल योजना और ग्रीनी सुबदा योजना के मामलों पर बिधायक ने चिंता चताई है और लोगों से सरकार के दोरा जारी S-O-P का पालन करने की अपील की है बिधायक नरेंदर ठाकु ने बताया कि हमाशिल ग्रीनी योजना घरों में LPG गैस कनेक्शन परदान करने की परदेश सरकार की एक महतोकांसी मुहीम है मई 2018 में लोगों को चुलहों के बजाए LPG गैस इंदन वाले स्टोप का उपयोग करने के लिए प्रोचाहित करने के लिए इसे लौच किया गया था ये चुलहों से होने वाले भायो प्रदिशन से निजात पानी में मदद करता है उन्होंने बताया कि हिमाशल गरीनी योजना को उन घरों को कबर करनी के लिए शुरू किया गया था जिने परदान मंत्री उजवल योजना द्वारा छोड़ा गया था 2019 के अंत तक राजिया ने योजना के तहट दो लाग से अधिक किक बित्रित किये थे गरीनी सुब्द योजना के तहट लगभग हमिर्पर विधना सबक शेक्तर में आज 304 कुनेक्शन जो अब दिये गी है और जवसे परदेश में हमारी सरकार बनी है लगभग च्छती सो कनेक्शन जो है इन तीन सालों में जो है जिनके पास अपने गयास के कनेक्शन नहीं थे ग्रीनी सुब्द योजने का दिये गए है इसके लावा किंद्र की सरकार की योजना आई उसमान योजना उसमें अलग से जो योजना किता है जो पास्तर लोग थे उनको गैसी क्नेक्शन दिये गए तो आज मैं बड़ा इसे कह सकता हूँ कि हमचल परदेश में आज की डेट में हारली को यसा परिवार बचा हो जिसके पास अपना अलग से गैस का चुलन ना हो तो मैं धन्यवाद करना चाहूंगा इसमें देश के प्रधान मंतरी आदनी मोधी जी का और जिनने आई एसमान योजना का सुवाराम किया और उसके बाद परदेश के मुख्या मंतरी श्री जैराम जी का जो आई समान योजना के तहर जो पातर लोग नहीं थे उन सब को कवर करके हमचल परदेश आज बार्दवस का पहला राजिया बना है जिसमें हर परिवार के पास अपना गयास का चुलना है इसके लिए मैं परदेश के मुख्या मंतरी जी का भी बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूंदा और साथ मैं अभी हाल ही के बजट में जो सतर साल के बाद पैंसर की प्राफदान था हर महला और बजूर के लिए लिकनि सबार महलां की यह जो है वो सतर से पैंसर कर दी और सतर साल की जो आईवे में जो महला आ रही है उनके लिए परमत एक महिने का जो है वो पैंसर का प्राफदान भी प्रदेश के मुख्य मंतरी में किया है एक साल लगवक्त करोना का बीट किया और बीच में ऐसा दोर आया जब ऐसा लगता था कि आप हिमाचल प्रदेश जो है वो करोना फ्री हो गया लेकर अब रिशेंटली अब एक अफ्टे से जाम हम देख रहे हैं तो जिस अफरतार से पहले सुरु आ तो उस्टी करोना की बैसे ही सुरु हो गई है आपको ये भी पता है कि जो गाड़ लाइंस सरकार ने दी है हम लोग कैजल हो गए सरकार भी प्रियोग करके वा जो आइसोलेशन है उसका ख्यार रखके ही आगे वाला समय जो जंक से पर चालना पड़ेगा नहीं तो मैं ये कहांगा कि बड़ी रैपर स्पीर से फैल रहा है और सुचेशन जो जी जंक से फैल रहा है अगर हमने प्रक्योंस नहीं ली और सरकार ने कु नरेंदर ठाकुर ने लोगों से अपील करते हुए कहा कि प्रदेश पूचिला में कुरोना के मामलों में ब्रोत्री हो रही है इसलिए लोग सिरकार पूपरशासन के द्वरा जारी दिश्चा निर्देशों का पालन करें उन्होंने चिंता जिताई है कि अगर जंता एसोप जो प्रिंदा बने और वहां गई थी उसमें लगव एक्ती के लोग प्रिसंजर थे और मुझे लगता है कि सारे के सारी कुरोना पॉच्ट हुआ हैं और इसमें कोई हम यह नहीं कह सकते हैं कि जो जहां जहां गए हैं वहां वो इसको स्प्रेड करने का काम ना करें इसलिए मेराम सबसे यहीँ नहीं र Repeer God को भी हम आगे सरकार भी सक्क्ती करने जा रही हैं लेकर आपको यह भी पता है कि लौग लागव जादा है तो हमने और ऑर केशमें को सामना करना पढ़ता है इसलिए हम सब का यह फर्द बनता है कि पूरी प्रक्यास लेकि ही आगी चले आपको पर कही तरह के लोग होते हैं कही तरह के क्यास होते हैं लेकिन ऐसा कुछ नहीं है माने हमारे परदेश के मुक्यमति जैराम जी एक इमानदारवा और जो तीन साल का उनका कारेकार रहा है एक्सेप्सनल रहा है इसलिए तो सोचल मीडिया पर ब्रातिया फैली जा रही है वो किसी का अपना सेल्फ मिट्रास सोचल पैसा कुछ दिए